गूगल ने अपने एन्यूल इवेंट में कई बड़े एलान किया है, कम्पनी ने दो स्मार्टफोन, एक टैबलेट के साथ विबिनर सर्विसेज में AI के इंटिग्रेशन को टीज किया है, मगर गूगल का प्लान सिर्फ इतना ही नहीं है, बलकि कम्पनी ने अपने फ्यूचर प्लान को भी टीज किया है, जैमिनी कम्पनी के फ्यूचर प्लान का बेस होगा, आईए जानते इसमें क्या कुछ खास होगा गूगल में कम्पनी ने कई बड़े एलान किया है, इसकी शुरुवास से ही ब्रांड का फोकस AI पर रहा अल्फाबेट CEO सुन्दर पिचाई ने इवेंट के शुरुवात ही AI से की, अपने एन्यूवल इवेंट में कम्पनी ने BIID को अधिकारिक तौर पर लॉंच किया है, बिंग और चैट GPT को टकर देने के लिए गूगल ने जनरेटिव सर्च और बॉर लॉंच किया है, कम्पनी ने इससे आगे भी प्लानिंग कर ली है हम बात कर रहे है जैमिनी की, जो गूगल की AI वर्ल का फ्यूचर प्लैट्रों होगा, बार गूगल में लेंगविट मॉडल पाल्म दो पर बेस्ट है जबकि जैमिनी इसके आगे की कहानी लिखेगा, इसमें इजर को मल्टी मॉडल कैपेबिलिटीज मिलेगी, जो इससे दूसरे से काफी आगे पहुचा देगी गूगल ने एक ब्लॉग पोस्ट में इसके बारे में बताया है, कमती ने लिखा कि हम जैमिनी पर काम कर रहे है, हमारा अगला मॉडल ग्राउंड से मल्टी मॉडल तक होगा, जो API इंटिग्रेशन और टूल्स में बहुत प्रभावी होगा इसका इस्सेमाल मैमरी और प्लानिंग जैसे फ्यूचर इनुवेशन में किया जा सकेगा, ये प्लैट्रोम अभी ट्रेनिंग फेज में है, लेकिन इसकी मल्टी मॉडल ख्षमताए सामने आ चुकी है विरो रिपोर्ट, GSTV